है, जहां उमेश पाल हत्याकांड से जुड़ी इस वक्त एक बड़ी अपडेट आ रही है और धूमनगंज थाने पहुंची यूपी एटीएस की टीम। यूपी एटीएस अतीक और अशरफ से पूछताछ कर रही है और इस पूछताछ में कई खुलासे भी हुए हैं। तो यूपी एटीएस अतीक और अशरफ से इस वक्त पूछताछ कर रही है। तो उमेश पाल हत्याकांड से जुड़ी ये बड़ी खबर। नीलेश चौहान लखनऊ से हमारे संवाददाता इस खबर पे ज्यादा जानकारी के साथ। नीलेश, एटीएस पूछताछ कर रही है अतीक और उसके भाई से, पूछताछ में क्या कुछ खुलासे हुए?
देखिए, बिल्कुल जिस तरीके से पहले यूपी एस टी एफ और यूपी पुलिस ने अतीक और अशरफ से पूछताछ की, जिसमें तमाम खुलासे हुए। जिस तरीके से अतीक और अशरफ के तार I S I S से जुड़े, आई I S I से जुड़े और पाकिस्तान के कई अन्य संगठनों से जुड़े हैं। उसके बाद जो है ए टी एस अब पूछताछ करने के लिए धूमनगंज थाने पहुंची है, जहां अतीक और अशरफ से पूछताछ की जा रही है। कहीं ना कहीं अगर आप अतीक और अशरफ की बात करें तो वर्ष दो हज़ार दस में जब एक पाकिस्तानी एजेंट को पकड़ा गया था, उस दौरान भी इनके ऊपर आरोप लगे थे कि इन्होंने जो है उस एजेंट की मदद की थी। कहीं ना कहीं अब वो सारे कड़ियां जोड़ते हुए ए टी एस पूछताछ करने के लिए पहुंची है और जब पूछताछ होगी तो कई और खुलासे हो सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके से अभी तक पूछताछ हुई उसमें यह साफ निकल कर आया है कि कल कल अतीक और अशरफ को एक नेता समेत कई जगहों पर जो है सात जगहों पर ले जाकर जो है हथियारों की बरामदगी भी कराई जाएगी। जो पाकिस्तान से जुड़े हुए हथियार हैं या विदेशों से मंगाए हुए हथियार हैं, उनकी बरामदगी के लिए सात जगहों पर अतीक और अशरफ को लेकर धूमनगंज पुलिस के साथ एस टी एफ की टीमें जाएंगी। कहीं ना कहीं अतीक अशरफ की अगर हम बात करें तो लगातार जो है पूर्वांचल में इनका खौफ चलता रहा है और uttar pradesh समेत हिंदुस्तान के तमाम शहरों में इनका नेटवर्क था। करीब चालीस सालों का इनका इतिहास रहा है अपराध में। अगर हम बात करें तो इनके गैंग का भी नाम था I S I S twenty two. कहीं ना कहीं उस गैंग को भी अब तलाशा जा रहा है कि इनके सहयोग करने वाले जो लोग थे, चाहे वो मेरठ के लोग हों, अलीगढ़ के हों, पूर्वांचल के जिलों के रहे हों, मऊ, गाजीपुर, बांदा, बलिया, बस्ती के रहे हों, हरियाणा के रहे हों, गुजरात के रहे हों, उन तमाम कड़ियों को जोड़ा जा रहा है। आखिर कौन लोग इनके संपर्क में पाकिस्तान से थे। हालांकि अभी तक पूछताछ में ये भी निकल कर आया है कि तो कुछ कंपनियां थी जिनपे अतीक का पैसा लगा हुआ था, अशरफ का पैसा लगा हुआ था, उन्हीं के माध्यम से पाकिस्तानी एजेंट को पैसा भेजा जा रहा था, I S I को पैसा भेजा गया था। उन तमाम खुलासे हुए हैं अभी तक और अब ए टी एस से पूछताछ करेगी तो कहीं ना कहीं और भी खुलासे हो सकते हैं, क्योंकि ये देश की सुरक्षा से जुड़ा हुआ मुद्दा है। अगर कोई uttar pradesh में या देश में रहकर I S I से संपर्क साधता है तो जाहिर सी बात है कि देश की सुरक्षा में भी सेंध लगाने का काम कर रहा है। तो ऐसे में अतीक और अशरफ की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं।
ऐसे में नीलेश, सवाल यह भी है कि कहा यह भी जा रहा है कि अतीक ने यह भी कबूल किया है कि जेल के भीतर से ही उमेश पाल की हत्याकांड को अंजाम देने की जो प्लानिंग है वो जेल के भीतर रची गई थी।
देखिए, बिल्कुल अतीक का जो है धीरे धीरे खौफ प्रयागराज में और पूर्वांचल में खत्म हो रहा था। उसी को मेंटेन करने के लिए अतीक ने जेल के अंदर पूरी साजिश रची और आ, वो अपने वारिस के रूप में असद को उसमें इन्वॉल्व कराया था कि असद जब दिन दहाड़े किसी हत्याकांड में शामिल होगा और एक के बाद एक दर्जनों राउंड फायर होंगे, बम चलेंगे, जिसमें उमेश पाल को दिन दहाड़े मार गिराया जाएगा, उनके साथ में सुरक्षा में जो लगे पुलिसकर्मी थे उनको मार गिराया जाएगा। तो कहीं ना कहीं uttar pradesh में एक बार फिर से खौफ का माहौल होगा और वहीं अतीक का जो नाम आ, माफिया के रूप में लिया जाता है, उस माफिया का नाम एक बार फिर चर्चा में आ जाएगा। उन्हीं तमाम चीजों को लेकर जेल के अंदर से ये साजिश रची गई थी, उस साजिश का पर्दाफाश हो चुका है। अतीक अशरफ के माफ कीजिएगा, अतीक से जब पूछताछ हुई तो जिस तरीके से पूरा कबूलनामा सामने आया है, जिसमें उसने साफ तौर पर रोते हुए कहा कि असद की कोई गलती नहीं थी, असद को उसने खुद इन सब चीजों में इन्वॉल्व किया, जिसकी वजह से आज उसकी ये हालत हुई, इसका इनकाउंटर हुआ है। टूट कर अतीक ने सारे जो है कबूलनामे स्वीकार किए हैं कि अब बताया कि किस तरीके से पूरे घटनाक्रम को अंजाम दिया गया।
बहुत शुक्रिया नीलेश इस तमाम जानकारी के लिए। तो उमेश पाल हत्याकांड से जुड़ी इस वक्त ये बड़ी अपडेट, जहां अतीक और अशरफ से यूपी एटीएस पूछताछ कर रही है। धूमनगंज थाने पहुंची है यूपी एटीएस और यहां पे पूछताछ की जा रही है।